नमस्कार मित्रों, मैं भरत राणेजा अपने ज्योतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम बात करेंगे shubh muhurat के बारे में। मित्रों, shubh muhurat हम किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए shubh muhurat अवश्य देखते हैं। shubh muhurat शुभ तिथि, शुभ नक्षत्र और शुभ वार के योग से बनता है shubh muhurat. और shubh muhurat में ही हम शुभ कार्य करते हैं, क्योंकि शुभ कार्य अगर shubh muhurat में किया जाए तो उसमें हमें कार्य सिद्धि मिलती है, उस कार्य में हमें सफलता मिलती है, उस कार्य में shubh muhurat में किए गए कार्य में हमें मनोवांछित फल मिलता है। shubh muhurat में अगर हम कार्य करते हैं तो उस कार्य में हमें पूर्णतया सफलता मिलती है। इसीलिए हम किसी भी कार्य के लिए shubh muhurat का इंतजार करते हैं। तो मित्रों, shubh muhurat जो है वो देखना अवश्य चाहिए शुभ कार्य के लिए। और मित्रों, बात करें meen Rashi वालों के लिए, तीन तिथियां मैं बताऊंगा जो तिथियां meen Rashi वालों के लिए अशुभ होती हैं, और एक नक्षत्र और एक दिन जो कि meen Rashi वालों के लिए अशुभ होता है। तो आज इसके बारे में हम बात करेंगे कि meen Rashi वालों के लिए कौन सी तिथियां अशुभ मानी गई हैं, यानी कौन से दिन meen Rashi वालों को शुभ कार्य का प्रारंभ जो है वो नहीं करना चाहिए, shubh muhurat के लिए वो दिन टाल देना चाहिए। तो मित्रों, बात करते हैं बारह नंबर यानी meen Rashi. जन्म कुंडली में बारह नंबर में चंद्रमा है तो उन लोगों की राशि जो है वो meen Rashi कहलाती है। meen Rashi वालों का अक्षर यानी जिनका नाम जो है द अक्षर से प्रारंभ होता है तो उनकी राशि meen Rashi होती है। ये खास करके meen Rashi वाले होते हैं। अब मित्रों, बात करें तो meen Rashi वालों को कभी भी पंचमी तिथि, दसवीं तिथि और पूर्णिमा तिथि हो उस दिन शुभ कार्य का प्रारंभ नहीं करना चाहिए। इसके अलावा बात करें तो शुक्रवार का दिन meen Rashi वालों के लिए अशुभ माना जाता है। शुक्रवार के दिन आपको कोई भी शुभ कार्य का प्रारंभ नहीं करना चाहिए। और बात करें नक्षत्र के बारे में तो अश्लेषा नक्षत्र, जिस दिन अश्लेषा नक्षत्र हो उस दिन meen Rashi वालों को कोई भी शुभ कार्य का प्रारंभ नहीं करना चाहिए। अश्लेषा नक्षत्र जो है वो meen Rashi वालों के लिए अशुभ माना जाता है। इसके अलावा मित्रों, हम बात करें तो shubh muhurat के लिए, shubh muhurat के लिए चंद्रबल भी देखा जाता है, rahukal भी देखा जाता है, चौगड़िया भी देखा जाता है। चंद्रबल यानी जिस व्यक्ति के नाम से जो व्यक्ति शुभ कार्य का प्रारंभ करने जा रहा है, चाहे वो खरीदी करने जा रहा है, चाहे यात्रा करने जा रहा है, कैसा भी शुभ कार्य करने जा रहा है, उसके लिए चंद्रबल देखा जाता है नाम राशि से। तो meen Rashi से चंद्रमा छठी, आठवीं, बारहवीं राशि का होता है तो भी अशुभ होता है। तो shubh muhurat के बारे में, चंद्रबल के बारे में मैं आपको अगले किसी वीडियो में अवश्य जानकारी दूंगा। तो मित्रों, इन तिथियों में आपको कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। शुक्रवार के दिन और अश्लेषा नक्षत्र जिस दिन हो, meen Rashi वालों को उस दिन किसी भी शुभ कार्य को नहीं करना चाहिए, यह आपके लिए अशुभ होता है। तो मित्रों, ये जानकारी थी meen Rashi वालों के लिए। और आपके ऐसे कोई मित्र हैं जिनकी meen Rashi है तो ये जानकारी उनके लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती है, तो वीडियो उनके साथ अवश्य शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नई जानकारी लेकर। धन्यवाद।